तरी बार नमस्तू, नमस्तू, नमस्तू महराज, मंच पे आसें चुलो महराज़ों को इच्छा में, महराज शीरी सुनने में आता है कि पुन्ने, पुन्ने से सुख सम्रद्धी और पैसा कमाया जाता है, और पेसों से पुन्ने कमाया जा सकता है, लेकिन देखने में आता है क कि पेशों से पुन्य हम लोग नहीं कमा पा रहे हैं तो पेशों से पुन्य कैसे कमा जाए कर्पिया मार्क दर्संदे है बहुत अच्छा सवाल पुन्य से सुख सम्रिधी और पैसा कमाया जाता है और पैसे से पुन्य कमाया जा सकता है कमाया जाता है, ऐसा कहना ठीक नहीं, कमाया जा सकता है, आपने पुछा है, पैसों से पुन्न कैसे कमाई, पहले तो मैं आपके इस वाक को संसोधित करना चाहता हूं, पुन्न से सुख सम्रिधी हो शक्ती है, पुन्न से पैसा नहीं होता है, पहली बार, पैसा पुन्न से नहीं आता, क्योंकि यदि आप पैसा को पुन्न से आया मानोगे, तो जिसके पास जितना पैसा उसको उतना पुन्न साली मानना होगा, और जिसके पास जितना पैसे का अभाव हो, उसको उतना पुन्न हीन मानना होगा, मनना पड़ेगा कि नहीं मनना पड़ेगा, पिर बताओ बाबा, स सब सेथियां सबसे ज़्यादा पुन्यात्मा होंगे और हम जैसे सादू सबसे पुन्यी मानने को राजी हो गया बोलो हमारे पास तो एक धेला भी नहीं तो पैसे को पुन्य का आधार किस बल पर मानोगे महराज आपने तो उल्जान में डाल दिया अधार ने भी ऐसा दिया कि हम कुछ बोली नहीं सकते हमारे पास पैसा नहीं है पुन्य है कि नहीं तो तुमने ये क्यों नियम बनाया कि पैसा पुन्य से आता है पैसा पुन्य से नहीं आता पुन्य केवल अनुकूल सैयोग देता है और अनकूल सेयोगों में जब पाप करते हो तब पैसा आता है समझ गए पुन्न तुम्हारे पास था पुन्न हमारे पास भी है तुमने अपने पुन्न का उपयोग अपने बेशाय में किया सो पैसा कमा रहे हो और हमने अपने पुन्य का उप्योग परमार्स में किया जो आत्मा को मोख्शमार्ग में लगा रहे है यदि मैं तुम्हारी तरह लगता तो हो सकता किसी कंपनी का डायरेक्टर होता पर हुआ क्या पुन्य के उदहे में आपने पाप किया दुकान में बैठके क्या करते हो फैक्टरी में बैठके क्या करते हो दिन भर लोस प्रोपिट का हिसाब लाइट लोस प्रोपिट पाप है के पुन्य है बता दो पाप है एक सर तो जो तुम पैसा कमाए वो पाप से कमाए कि पुन्ने से पाप से भी हो सकता है तो फिर ये क्यों बोलते हो कि पैसा पुन्ने से आता है बात किलियर कर लेना थोड़ा जल्दी हजम नहीं होगी लेकिन करा दूँगा पैसा पाप से आता है और पैसा खुद पाप है बोलो पाँच पापों में परिग्रह पाप है की नहीं है पैसा परिग्रह है की नहीं है तो पैसा पाप से उत्पन है की नहीं है लेकिन जीवन को सुनो वो बात की बात नहीं बात की बात दूर की है पैसा पाप से उत्पन होता है कि नहीं, पैसा पाप है कि नहीं, तो पैसा पाप है, ये दिमाग में बिठाओ, जितना पैसा उतना पाप, ये बात है बिलकुल साफ, इसको जेहन में विठाल दो, परीग्र को पाप समझो, समझ गया है? अब इस पाप को पुन्ण में वजलने की टेकनोलोजी मेरे पास है, बता दूं? बता ये, पैसे से पुन्ण कैसे करें, तुमारे जेव में रुप्या है, ये क्या है? पाप, परीग्र है, पाप है, जेब में रुपयाए परिग्राए पाप है इस रुपये को निकाल कर तुमने मंदिर के गुलक में डाला क्या किया पुन्य हुआ क्या किया दान क्या हुआ पुन्य हुआ तो क्या हुआ यही पैसा जब तक जेब में था पाप गुलक में डाला बन गया पुन्य पाप को पुन्न में परिवर्तित करने की ये टेक्निक पसंद आई कि नहीं तो जोर से बजा थो ला पाप पुन्न में परिवर्तित हो गया तुरह थुआ ना तो पैसे से पुन्न कमाने का रास्ता यही है कि अपने पैसे को अच्छे कारे में ने योजित करो ध्यान रखो एक वक कहता हूँ पाप करके पैसा कमाते हो पैसा कमा के पाप मत करो बात दोहरा रहा हूँ पाप करके पैसा कमाते हो पैसा कमा के पाप मत करो अपने पैसे को अच्छे काई में खर्चो भोग बिरास में पैसा खर्चोगे और पाप बढ़ेगा और परमार्थ में अपना पैसा लगाओगे पुन बढ़ेगा समझ गया है? इसलिए पुन ने अनुकूल सहयोग दिया पुन पैसे में परंपरा से कारण है हगा अनुकूल सहयोग नहीं होता तो भीकाईजी बने रहते हैं तो पुन ने दिया उस पुन के उदेमें तुमने वैसा पुरसात उद्दम किया सो पैसा कमाया लेकिन यदि उसे अच्छे कार में नहोजिद करोगे तो पैसे से पुन कमाने कास रे प्राप्त कर सकोगे प्यास करना चाहिए